आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now देखे question क्या है when x cube minus 2x square plus ab minus b is divided by x square minus 2x minus 3 the remainder is x minus 6 the value of a and b are respectively a और b की value क्या होगी तो question में बोला है अगर अगर x cube minus का 2x square plus में ax minus b अगर divide करते हैं किस से x square minus का 2x minus का 3 से तो remainder कितना बचता है remainder बचता है x minus का 6 तो यहां कुछ quotient आएगा क्यों x तो यहां क्या हैगा quotient आएगा कुछ ठीक है तो अगर यह क्या है remainder ठीक है यह क्या है quotient divisor dividend ठीक है तो यहां से अगर remainder को इस में से minus कर दे remainder को अगर इस में से minus कर दे तो यह complete divide होगा x square minus 2 x minus 3 से ठीक है देखिए समझाते हैं आपको अगर बोला क्या गया है अगर 2 is divided by 9 अगर 2 को 9 से divide करते हैं तो question कितना हैगा 4 8 और यह 1 तो remainder कितना हुआ 8 तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं अगर remainder को 9 में से minus करते हैं तो 2 से complete जाएगा जो remaining होगा तो इसका मतलब हम क्या अगर देते हैं यहां से इस में से इसको minus ठीक है तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x cube minus का 2 x square plus में ax minus b x minus का 6 minus plus तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x cube minus का 2 x square plus में a minus 1 into में x ठीक है plus bracket 6 minus b 6 minus b तो इसको अगर हम divide करें किस से इस पार्ट को अगर divide करें x square minus 2 x minus 3 से तो यह क्या होना चाहिए इसका factor होना चाहिए यह क्या होना चाहिए इसका factor होना चाहिए तो यहां से हम बोलेंगे x square minus 2 x minus 3 यह है इसको हमने क्या बोल दिया 0 के बरबर तो यहां से अगर इसके factor ही निकाले तो यहां से हो जाएगा x square minus का 3x plus का x minus का 3 is equals to 0 तो यहां से ही यह आ गया x common x minus 3 ऐसे ही plus 1 x minus 3 is equals to 0 तो यहां से होगा x minus 3 एंड डू में x plus 1 is equals to 0 तो x के value एक बार तो 3 और एक बार क्या आ जाएगी minus 1 तो इसका मतलब यह है कि इसके factor क्या होंगे इसके zeros क्या होंगे इसके zeros एक तो x is equals to 3 होगा और एक x is equals to minus 1 होगा एक क्या होगा x is equals to 3 और एक x is equals to minus 1 तो दोनों value put करी अगर x is equals to 3 और दोनों value किसके बराबर आएंगे 0 तो अगर x is equals to 3 put करेंगे तो value क्या हो जाएगे 3 की power 3 27 minus 2 into 9 plus में a minus 1 a minus 1 into में 3 plus 6 minus b ठीक है तो यह क्या हो जाएगा आपके पास यह हो जाएगा 27 minus का 18 plus का 3 a minus का 3 plus का 6 minus का b is equals to 0 is equals to 0 अब 18 minus minus 18 minus 3 minus का 21 minus का 21 करेंगे तो कितना हो जाएगा 6 और 6 plus 6 12 तो हो जाएगा 12 plus में 3 a minus का b is equals to 0 तो यहाँ से equation क्या बन जाएगी आपकी equation बन जाएगी 3 a minus का b is equals to minus का 12 तो यह तो होगी आपकी एक equation यह होगी आपकी एक equation अब बात करते हैं अगर x is equals to क्या होगा x is equals to minus 1 तो यहाँ से term क्या बन जाएगी आपकी यह होगा minus 1 minus का 2 ठीक है minus bracket a minus 1 plus 6 minus b is equals to 0 ठीक है minus 1 की पाहर 3 minus 1 minus 1 की पाहर 2 positive रहना हो जाएगा लेकिन minus 2 है तो इसलिए minus 2 ठीक है x क्या है minus 1 तो minus a minus 1 और plus में 6 minus b तो यहाँ से इसको solve करेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा minus 3 minus का a plus का 1 plus का 6 minus का b is equals to 0 तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं हम बोल सकते हैं 6 plus 1 4 4 में से 6 plus 1 7 7 में से 3 गया तो यह जाएगा 4 तो 4 is equals to a plus b 4 is equals to a plus b यह हो गए आपकी equation number 2 यह हो गए आपकी equation number 2 अब हम क्या करेंगे elimination method लगा देते हैं पहली equation है 3a minus b is equals to minus 12 और दूसरी equation क्या है a plus b is equals to 4 तो elimination add कर दिया दोनों equation को first and second को add कर दिया तो b b cancel तो 4a किसके बराबर होगे आपका 4a हो जाएगा minus का 8 के बराबर तो यहाँ से a की value कितनी आगी आपकी a की value आजएगी minus का 2 तो यह रहा आपका a अब a की value यहाँ पुट करी तो a plus b किसके बराबर है 4a कितना minus 2 plus b कितना 4 तो b की value कितनी हो गई 6 तो यहाँ से b कितना आगया 6 तो a कितना minus 2 b कितना 6 तो यहाँ से आगी a और b की value a minus 2 b 6 a minus 2 b 6 तो answer कौन सा है minus 2 और 6 कौन सा option सही है option number c a क्या है minus 2 और b क्या है 6 यही आया था देखिए a क्या था minus 2 और b क्या है 6 तो यहाँ से correct option कौन सा है c तो आप का answer हो गया c option ठीक है क्लासिक स्ट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर क्या झानलोडीन